नमस्कार मित्रो नमिन्दर ना टैगोर ने कहा था कि यदि आप समस्त भारत को जानना चाहते हैं समस्त भारत की जीवन रेखाओं को यदि आप अपने जीवन में उतारना चाहते हैं तो स्वामी विवेक अनंद को पढ़ें उसके जीवन में समस्त भारत है हीज दा कंडेंशन मैन ओफ इंडिया जिसकी हर सांस में भारत बैता है मित्रो उन्नी दो हजार तेरह की आसपास की बात है मैं एक ऐसे व्यक्तितों का आपके सामने उद्रण कर रहा हूं जिसने विवेक अनंद को बच्पन में पढ़ा जी आर खेरनार बंबई मुनिस्पल कोर्परेशन के कमिशनर जिन्होंने वहां के सबसे बड़े राजनितिक आयरन मैन ओफ मराठा की बिल्डिंग को डिमोलिस्ट करने के लिए गए थे और बाद में उनको थोड़ी देर के बाद सस्पेंशन अर्डर मिला और वो सस्पेंड हो गए और कई वरसों तक कोर्ट में लड़ने के बाद जब जिया और खैरनार दोबारा अपने ओफिस में जॉइन किया हाई कोर्ट बंबे हाई कोर्ट से जीते तो अपने ओफिस में जाकर का कि चाय और पानी हम तब पिएंगे बाद में पहले हम उसी बिल्डिंग को जाम सस्पेंड हुए थे एक बहुत बड़े राजनिती की बिल्डिंग थी जो महराष्ट के अंदर सबसे बड़ा अपना राजनिती में कद रखते हैं उन्होंने जाके उसी बिल्डिंग को बिना चाय पानी पी एक गिराया और एक माइल स्थापित किया कि एक व्यक्ति क्या नहीं कर सकता है यह को फोन लगाया I want to see you कहां अमरीका कहां बंबई और वो समय आया टाइम मैगजिन के अडिटर बंबई पहुचे और जियार खैरनार के सामने उन्होंने सबसे पहले परशंद आगा कि आपको यह सक्ति कहां से प्राप्त होई एक इतने बड़े राजनितिक के विरुद लड आट या दस वर्ष का था तो मेरी मम्मा ने मुझे पुस्तक पढ़ने को दी थी पुस्तक का नाम था स्वामी विवेकानंद के जीवन का प्रीच है सर्वो मैंने दस वर्ष के अवस्था में पढ़ी थी मैं एक राजनितिक तो क्या मैं सो राजनितिकों से लड़ सकता हूं कहने का तात्रीय ये है कि स्वामी जी के साइत में जो सकती है उसको पढ़ने वाले ही जानते हैं राज हिंदुस्तान में चाई परदान मंतरी नरिंदर मोदी है और बहुत सारे छेत्रों के अंदर जो महान काम कर रहे हैं जिनोंने बहुत बड़े काम के हैं विवेकनन से प्रभावित हैं विवेकनन के साइत को पढ़ा है विवेकनन की जीवन की बहुत सारी ऐसी घटनाएं में बच्चों के लिए जब स्वामी विवेकनन जी छोटे थे तो उनकी मा का जो चरित्र का प्रभाव और उनके जीवन सहली थी रामकिष्ण परमन्सका तो संपूर्ण रूप से उनके जीवन में परभाव पड़ा लेकिन मा का भी बहुत बड़ा योगदान स्वामी जी जिन दनों नरेंदर ना थे स्कूल में पढ़ते थे तो क्या हुआ एक भुगोल क्लास की कक्षा चल लई थी और टीचर ने उनसे परसंड किया तो स्वामी जी ने नरेंदर ने उस समय उसका जवाब दिया और वो जवाब सही था लेकिन अद्धापक ने कहा कि आपका जवाब गलत है नरेंदर उस पर अड़ गए और दोबारा से कहा कि सर मेरा जो क्वेस्चन का मैंने जो उत्तर दिया है वो बिलकुश सत्य है बार बार कहने पर टीचर को जुंजला अटाई और नरेंदर की अच्छी खासी पिटाई कर दी गई नरेंदर जब अपने घर पहुँचा तो अपनी ममा से कहा कि मा मैं अपने जो परसन का जवाब था वो बिलकुश सत्य और ठीक दिया और टीचर ने मेरी पढ़ाई कहा कि तुम्हारा जो उत्तर है वो बिलकुश गलत है और मेरी बहुत ज़्यादा पिटाई की भुनेशरी देवी ने कहा कि देखो बेटा यदि तुम्ही जानते हो कि मैं सत्य हूँ सत्य पर मेरी कसोटी सत्य है और ये सचाई है ये जो मेरा परशन था ये बिलकुश सत्य है तो आप उस पर अडिक रहे यही मा की जो सिख्षा सत्य पर अडिक रहे सत्य के लिए सब कुछ जीवन में छोड़ा जा सकता है लेकिन सब कुछ पाने के लिए सत्य को नहीं छोड़ा जा सकता है रामकिशन परम्हंस की सिख्षया और मा की ये शिख्षया स्वामी विवेक अनुद के जीवन में बहोत ऐहम योगदान देती है एक ये घटना, दूसरी घटना जो स्वामीजी परिवारजक जीवन में वारा नसी धाम में ग्राण मंदिर से वापीस लोट रहे थे तो ज्ञादा उमर उस समय स्वामीजी की नहीं भी थी तो कुछ बंदरों ने स्वामीजी का पीछा किया और स्वामी जी आगे आगे दोडने लगे बंदर पीछे पीछे सामने से एक वरत सन्यासी ने कहा कि ठैरो, रुको, इनका मुकाबला करो स्वामी जी हाफ गए थे, सन्यासी के कहने पर रुके और उनकी तरफ अटकर खड़े हो गए और जैसे स्वामी जी खड़े वे सभी बंदर वहां से भाग गए है स्वामी जी ने याँ जीवन में कहा कि जीवन में बड़ी-बड़ी बाधाएं आएंगे जीवन में बड़ी-बड़े कस्ट आएंगे जीवन में बड़े संगर्स आएंगे आप उनका डटकर मुकाबला करें उनके सामने खड़े हो जाए चट्टान की भाती भागने के जुरूरत नहीं है अतोत्साइत होने के अशक्ता नहीं है जीवन इसी संगर्स में से निकलेगा और इसी संगर्स में से जीवन की एक नई किरन फूटेगी स्वामी जी की इन दो घटनाएं मा का ने कहा कि इस सत्त है रषत पर अडिग रहो किस उनिया के किसी आदमी की परवा मत करो और निर्भै वान बनो वो उस बंदर की घटनाश से स्वामी जी ने शीखा स्वामी जी की ये दो जो छोटी-छोटी घटनाएं थी उनके चरीतर के अंदर उनकी हर सास में बेहते गई और स्वामी जी जब अमरीका में गए तो कितने नीडर होकर उनोंने वहाँ पर जंता से मुकाबला किया है बहुत सारी उस समय उनको अमरीका में परेशानी आई लेकिन स्वामी जी के जीवन जो सकती थी इन गटनाओं से पहले से परिपूरण थी स्वामी जी जो अपने कॉलेज के छात्रों में होते थे तो बड़े सैंसील होते थे मित्रों के साथ बहुत अच्छा व्यवार करते थे उनकी मदद भी करते थे कालेज के दोरान इनके एक मित्तर हरीदास जी थे जो बहुत गरीव थे वो एक्जाम की फीश नहीं बर पाए थे और सचाई है कि पिछले एक 10-11 मेने की कालेज की जो फीश थी वो भी नहीं दे पाए थे लेकिन पढ़ने में ओशार थे वो पास हो सकते थे लेकिन उनको रोल लंबर नहीं दिया गया तो नरिंदर नाथ स्वामी विवेकानन अपने व्रद किरानी जो वहां राजकुमार बाबू जो सबसे सीनियर बाबू थे उस कॉलेज के उनके पास गए और कहा कि हरीदास बहुत गरीब धर का चात्र है ये फीज देने में असमर्त रहा है लेकिन पढ़ने में बहुत ओशार वो अच्छी तरह से पास हो जाएगा उसके लिए कुछ विवस्ता करें उसके फीज माफ करके उसको प्रिक्षा में बैठने दें बाबु किरानी राजकुमार जी ने नरिंदर नात को बहुत कुछ कहा कि बिना फीज के वो बैठ नहीं पाएगा वोई आप अपनी तरफ से फीज का परबंद कर दें और स्वामी जी वहां से निरास होकर वापिस लोटे हैं लेंगे स्वामी जी रुकने वाले कहां थे स्वामी जी का जो तरक सकती थी बहुत अच्छी थी स्वामी जी को मालुम था कि किरानी राजकुमार बाबु जी चरस का शाम को किसी अड़े पर जाकर रोज उसका शेवन करते हैं आज वो घर जाने की बजाए नरेंदर उस चरस के अड़े पर चले गए शाम हो गई थी और एक बड़े से कपड़े में अपने को ढखकर खड़े हो गए अन्देरा सा हो चुका था जब किरानी बाबु दीरे दीरे चरस के अड़े की तरफ बढ़ रहे थे तो स्वामी जी उस कपड़े को उतार कर उनके सामने खड़े हो गए राजकुमर बाबु जी कहां जा रहे हैं चरस खाते हैं चरस का सेवन करते हैं और कॉलेज में नेतिक शिक्षा देते हैं और स्वामी जी उसके पीछे पड़ गए या तो हरी दाज जी की फीस माफ कर दें नहीं तो कल पूरे कॉलेज में आपका डंका बजा दूँगा कि किरानी बाबु रोज चरस खाने के लिए चरस अड़े पर शाम को जाते हैं किरानी बाबु फस गए थे बड़े प्यार से उनके सर पे हाथ रकी नरिंदर तुम तो ऐसे हो क्यों तुम दुखी होते हो हमने कम मना किया है हम हरीदाज जी को कल नंबर दे देंगे सारी सुबह अपने मित्र हरीदाज जी के पास गए और हरीदाज जी को कहा सारी समस्चाओं का समाधान कर दिया है आपको आज रोल नंबर मिलेगा और परिक्षा की तैयारी करें आप हमारे साथ परिक्षा देंगे वही हुआ कालेज में जाते इस सुबह मोर्निंग में किरानी बाबु ने हरीदाज जी को बुलाया और बड़े प्यार से उनको रोल नंबर सब चीजें माफ करके और वो अपनी परिक्षा में बैठे रोतीरण हुए है नरेंदर के अंदर ये विशेशता थी बच्पन से विशेशता थी वो गरीबों की मदद करते थे आगे चलकर वो अंदर एक तरह का डंका बजाया है शेवा का ये संस्कार उनके बच्पन से ही थे स्वामी जी एक बार वरंदावन में गुम रहे थे तो सामने से देखा कि एक व्यक्ति चिलम पी रहा है स्वामी जी मूड के मालिक थे तो स्वामी जी ने उन से कहा कि चलम हमारी पीने के इच्छा है तो उस भंगी महतर कहा कि नहीं नहीं स्वामी जी आप स्वामी जी मैं तो भंगी हूँ महतर हूँ मैं अपनी चलम आपको कैसे दे सकता हूँ स्वामी जी ने चुप चाप होकर आगे चले गए थोड़ा सा पचास-साथ कदम जाने के बाद स्वामी जी ने सोचा कि मैं तो एक सन्यासी हूँ मुझे जाती पर था इन सब चीजों से मेरा क्या लेना देना मैं इसको तोड़ना चाहता हूँ और स्वामी जी के आत्मा में उस समय एक सकती सी जागर्त हुए और स्वामी जी वापिस मुड़े और उस मेतर के पास आए और उनकी चलम को छीना और कहा कि नाई मैं भी आप की तरह हूँ मैं किसी जाती मैं सन्यासी हूँ मुझाती का मेरे उपर कोई प्रभाव नहीं है और उनके साथ बैठ कर दुबारा चलम भरवाई और पंदरा वेश मिनट तक उस चलम का आनंद लेते रहे स्वामी जी के जीवन में जो घटनाए हैं इनसे हम बहुत कुछ शीख सकते हैं स्वामी जी का जो जीवन था जीव सेवा ही नहीं जीव पर दया ही नहीं जीव की सेवा करो इस्वर के रूप में सेवा करो जीवन का सार्थक सफल तभी होता है कि आप जीव को नर के और नारायन के रूप में उसको ग्रहन करें और उसके शेवा करें तभी जीवन में आप सफल होते हैं और तभी आपको जीवन सक्ति प्राप्त होती है आगे के घटनाओं को और नन हम अगली कड़ी में करेंगे जै हिन जै भारत